नमस्कार किसान भाइयों, इस वीडियो में हम बताएँगे कि थ्रिप्स को ख़त्म करने के लिए दोनों दवाई में से बेस्ट कौन है। syngenta कंपनी की कराटे बेस्ट है या PI कंपनी की रॉकेट। किसान भाइयों, बात करते हैं दोनों दवाई के बारे में, यह क्या काम करते हैं और सबसे बेस्ट रिजल्ट किसका है और दोनों में क्या अंतर है। किसान भाइयों, बात करते हैं syngenta कंपनी की कराटे के बारे में। इसमें टेक्निकल lemdasailothrin 5% इसी फॉर्म में होता है और इसका स्प्रे करने से तुरंत रिजल्ट हमें देखने को मिलता है। किसान भाइयों, जब थ्रिप्स या इल्ली पर इस दवाई का स्प्रे होता है तो वह तुरंत मार देती है। यह थोड़ी जलन करती है। जब भी थ्रिप्स या इल्ली पर यह दवाई गिरती है तो उसे तुरंत मार डाल देती है। किसान भाइयों, इसको 50 ग्राम प्रति पंप में डालकर स्प्रे करना चाहिए। और किसान भाइयों, एक बात का विशेष ध्यान रखना, जब भी आप lemdasailothrin का स्प्रे करते हो तो आप मुंह और हाथ पर अच्छी तरह से कपड़ा बांध लें ताकि आपको किसी प्रकार की जलन महसूस ना हो। अब बात करते हैं PI कंपनी की रॉकेट के बारे में। किसान भाइयों, इसमें profenofos 40% प्लस cypermethrin 4% होता है। यह खासकर इल्ली को मारने के लिए बनाई गई है और थ्रिप्स पर भी इसका अच्छा रिजल्ट देखा गया है। इसका स्प्रे करने पर किसी भी प्रकार से शरीर में जलन नहीं होती है। और किसान भाइयों, आप इसे 40 ग्राम प्रति पंप में डालकर स्प्रे करना चाहिए। इसका रिजल्ट भी थ्रिप्स पर अच्छा देखा गया है। तो किसान भाइयों, सभी कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपने लहसुन और प्याज में इन दोनों में से कौन-कौन सी दवाई का स्प्रे किया है। तो मिलते हैं किसान भाइयों अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।